इस बजट के अंदर चाहे आईटीआई में प्रवेश लेने के लिए तीन लाख रुपए वार्षिक से कम पारिवारिक आय वाली लड़कियों को पच्चीस सौ रुपये की वित्तीय सहायता स्कॉलरशिप के रूप में वो दी जाएगी, ये भी प्रावधान इसके अंदर किया गया है। हरियाणा कौशल रोजगार निगम प्राइवेट सेक्टर में जनशक्ति जनशक्ति की नियुक्ति करेगा, इसका भी प्रावधान इसके अंदर किया गया है। मुझे खुशी है इस बात की कि आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी द्वारा जो ये बजट पेश किया गया है, इस बजट से सर्वस्पर्शी और सर्व हरियाणा प्रदेश का समान रूप से विकास को और गति मिलेगी। लगभग गांव के अंदर 700 पार्क, व्यायामशालाओं और आयुष्मान स्वास्थ्य एवं वेलनेस केंद्रों में उनको बदला जाएगा, उसका भी प्रावधान किया गया है। प्रत्येक जिला परिषद में इस बजट के अंदर अलग से इंजीनियरिंग विंग का भी वो शुरू की जाएगी, उसका भी इसके अंदर प्रावधान वो किया गया है। और एक हज़ार जो बजट के अंदर प्रावधान किया गया है, एक हज़ार ग्राम पंचायतों के अंदर ई पुस्तकालय खोलने का भी प्रावधान इसके अंदर किया गया है। आदरणीय मुख्यमंत्री जी की जो सोच है, उनकी सोच है कि जिस प्रकार से युवाओं का विश्वास प्रदेश की सरकार के अंदर बढ़ा है कि बिना पर्ची बिना खर्ची के युवाओं को रोजगार वो सरकार उपलब्ध करा रही है, उस कड़ी के अंदर जो ई पुस्तकालय खोले जाएंगे एक हज़ार ग्रामों में इस बजट के अंदर प्रावधान किया गया। इससे हरियाणा प्रदेश के हमारे युवाओं को एक बड़ा लाभ उसके अंदर मिलने वाला है। ग्राम पंचायत भवनों में चार सौ अड़सठ उच्च सुविधाओं वाले जिम्नेजियम और सात सौ अस्सी महिला संस्कृत केंद्र भी स्थापित करने का निर्णय इसके अंदर लिया गया है। साढ़े सात सौ ग्राम पंचायतों में स्ट्रीट लाइटें वो लगाने का भी निर्णय इस बजट के अंदर किया गया है। आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने जो बजट के अंदर प्रावधान किया है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत नौ परियोजनाएं अगले पाँच वर्षों में भिवानी, चरखी दादरी, गुरुग्राम, महेंद्रगढ़ और यमुनानगर के अंदर वो लागू की जाएंगी, जिससे कि हमारे किसान को एक बड़ा लाभ उसके खेत के अंदर वो पानी जाए, उसके अंदर बड़ी मदद मिलेगी। ग्राम पंचायतों में जो ठोस अपशिष्ट प्रबंधन संयंत्र लगाए जाएंगे, जो जिनसे ग्रामीण क्षेत्र के अंदर स्वच्छता में एक बड़ा लाभ उसके अंदर मिलेगा। और आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने जिस प्रकार से रेवाड़ी सहित नगर निगम वाले नौ शहरों में सिटी बस सेवा वो शुरू करने का भी उसके अंदर प्रावधान किया गया है। इस बजट से आने वाले दिनों के अंदर प्रदेश के अंदर एक नए विकास की और गति बनेगी। इस बजट से जिस प्रकार से आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने ये गुड गवर्नेंस का एक उदाहरण पूरे देश के अंदर हरियाणा में प्रस्तुत किया है कि इस गुड गवर्नेंस के माध्यम से जो लोगों तक लाभ पहुंचता है, उस लाभ को सीधा डायरेक्ट लोगों के साथ जोड़ करके उनके घर तक पहुंचाने का जो आदरणीय मुख्यमंत्री जी का संकल्प है, उस संकल्प को ये और मजबूत करने वाला बजट है। इससे हरियाणा प्रदेश के अंदर एक विकास की नई ऊंचाइयां और मिलेंगी। मैं इस बजट को जो आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने आज पेश किया है, ये हरियाणा के विकास में एक और गति देने वाला बजट है। अगर हम देखें कि हरियाणा के अंदर चाहे किसान की आय की बात हो, चाहे रोड्स के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, चाहे लोगों तक सुविधाएं पहुंचाने की बात हो, आदरणीय मुख्यमंत्री जी लगातार हरियाणा के लोगों को मजबूत करते हुए उनको आगे बढ़ाने का लगातार काम करते हैं। ये बजट भी इस विकास के अंदर एक मील का पत्थर साबित होगा। इससे हरियाणा प्रदेश विकास के नए आयामों को छुएगा। मैं इस बजट की आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने जो पेश किया है, जो गरीब को मजबूत करने वाला बजट है, जो किसान को मजबूत करने वाला बजट है, जो महिला को मजबूत करने वाला बजट है, जो युवाओं को मजबूत करने वाला बजट है, इसकी बुरी बुरी प्रशंसा करता हूं।
धन्यवाद जी।
देखिए, कांग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं होता। जब कोई मुद्दा नहीं होता, ध्यान भटकाने का काम ये लोग करते हैं। इस प्रकार से अविश्वास प्रस्ताव ये हर उस बजट के अंदर लेकर के आते हैं, जिससे कि जब मुद्दा वहीन कांग्रेस हो चुकी है तो अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आएंगी और क्या लेकर के, उनके पास कुछ है तो है नहीं है लाने के लिए। यही है, ना बोलने के लिए है, ना लाने के लिए है, ना कहने के लिए कांग्रेस के पास कुछ है। अगर आ, कोई वो बोलते हैं और उसके अंदर भी अविश्वास प्रस्ताव ला करके उन्होंने बाहर भागने का काम किया है, वहाँ बैठ करके सुनने का काम नहीं किया है। कोई मुद्दा उनके पास नहीं है।